Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Success Educator में। गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे Himachal Pradesh public service commission Shimla की ओर से HP ALLIED SERVICES का मेंस का रिजल्ट निकाल दिया गया है। तो 9 दिसंबर 2020 को यानी आज ही के दिन ये जो है एग्जामिनेशन का रिजल्ट निकाला गया है। तो इस वीडियो में हम पूरा इसके बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले गाइज, अगर आप हिमाचल प्रदेश के किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हो, जो मोस्टली जो है हमारे हिमाचल प्रदेश जी ओ I T के कैंडिडेट्स हैं, तो आप जहाँ पे जो है इनकी टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं। परीक्षा ऐप वालों की 50% आपको ऑफ मिल जाता है। आपको क्या करना है, इस कूपन कोड को इस्तेमाल करना है, ठीक है, E D U C A fifty. इस कूपन कोड को इस्तेमाल करते ही आपको 50% डिस्काउंट मिल जाएगा और लगभग जो है 149 की जो है आपको ये टेस्ट सीरीज़ पड़ेगी, जिसमें आपको 20 फुल लेंथ टेस्ट मिल जाते हैं और प्लस आपको डेमो टेस्ट भी दिया जाता है। आप देख सकते हैं कि किस लेवल के क्वेश्चन वहाँ पे पूछे गए हैं गाइस। ओके, अगर आप इंटरेस्टेड हैं जरूर फुल लेंथ जो है यहाँ पे टेस्ट को लगाइए, आप अपनी एनालिसिस कीजिए कि आपकी तैयारी कहाँ पे जा रही है, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस। सो फाइनली काफ़ी सारे कैंडिडेट्स का जो है यहाँ पे इंतज़ार ख़त्म होता है। 9 दिसंबर 2020 को आपका मेंस का एग्जामिनेशन का रिजल्ट निकाल दिया गया है और टोटल कैंडिडेट्स यहाँ पे आप अगर देखें तो 57,000 कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। उसके बाद जो है 50,844 कैंडिडेट्स को जो है प्रोविजनली एडमिट किया गया था, इनको यानी कि एडमिट कार्ड प्रोवाइड किए गए थे और एग्जामिनेशन सेंटर पहुँचे थे 37,000 कैंडिडेट। ओके, तो आपका रिजल्ट जो है यहाँ पे प्री का आ गया था 16 मार्च को एंड आफ्टर that 2331 candidates को जो है क्वालिफाई किया गया था मेंस के लिए। उसमें से जो है 2117 कैंडिडेट्स ने जो है यहाँ पे एग्जामिनेशन दिया था, जो कि आपका 6 और 7 अगस्त को था। तो फाइनली जो है 316 समथिंग कैंडिडेट्स को यहाँ पे अलाउ किया गया है फर्दर प्रोसेस के लिए। अब जो है आपका 15 मार्क्स का इवेल्युएशन करेगा शिमला बोर्ड और यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हैं पूरी जनरल वाले कैंडिडेट जो हैं यहाँ पे 171 कैंडिडेट्स हैं और शेड्यूल्ड कास्ट के 51 कैंडिडेट्स प्लस आपके शेड्यूल्ड ट्राइब के 13 कैंडिडेट्स, ओबीसी जो कैंडिडेट 46 कैंडिडेट्स हैं, plus general freedom fighter freedom fighter जो हैं यहाँ पे 5 कैंडिडेट हैं इनके और शेड्यूल्ड ट्राइब बीपीएल से जो है एक कैंडिडेट हैं। और ये सारी लिस्ट जो है आपको मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें चैनल का, तो वहाँ पे आपको ये पूरा जो है लिस्ट मिल जाएगा गाइस। ओके, तो कंग्रेचुलेशन ऑल ऑफ यू जिन्होंने भी जो है एग्जामिनेशन को क्लियर किया है। बाकी आप फर्दर प्रोसेस 15 मार्क्स का आपका होगा, उसके बाद जो है फाइनल रिजल्ट निकाल दिया जाएगा गाइस। तो ये था आज का नोटिफिकेशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।